पढ़ो जरा इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है, ठीक है, जरा पढ़ लीजिए।
हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। क्या सभी को मेरी आवाज आ रही है? क्या सभी को मेरी आवाज क्लियर है? क्या क्या सभी को आवाज क्लियर है? क्या कमेंट सेक्शन बताओ क्या ठीक है? क्या सभी को आवाज मेरी क्लियर है? क्या कमेंट सेक्शन बता दो। यस, परफेक्ट। और हो सकता है मेरी आवाज आज उतनी तेज ना आए, लेकिन मैं कोशिश पूरी करूंगा। आपको थोड़ी आवाज में लग रहा होगा तबीयत थोड़ी सी खराब है। सुबह भी मैंने ये बात बोली थी कि यार आवाज थोड़ी सी डाउन हो सकती है। और तो सब बढ़िया, तबीयत हाँ थोड़ी सी ठीक नहीं है। फटाफट वीडियो शेयर कर दो यार, फटाफट वीडियो शेयर कर दो अपने दोस्तों यारों में पहुंचा दो जरा वीडियो को, और फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं। एक बार जरा सब लोग शेयर कर दो फटाफट, और हम लोग स्टार्ट कर देते हैं। तो I hope सभी को आवाज मेरी परफेक्ट आ रही होगी, ठीक है। और बढ़िया से आप लोग पढ़ेंगे। देखो आज कंप्लीट, लास्ट टाइम भी टारगेट वही था कंप्लीट करवाने का, लेकिन एक्चुअली क्या हुआ कल लास्ट टाइम पता नहीं क्या प्रॉब्लम आई माइक में, जिसकी वजह से वो क्लास जो है वो हमें थोड़ी सी हाँ, कैंसिल करनी पड़ी थी। और फिर उसके बाद मैंने डिसाइड यही किया था कि एक दिन में एक चैप्टर करवा दूं पूरा। टारगेट वही था, टारगेट वही था, बस हो नहीं पाया था। तो क्लियर है सभी को? परफेक्ट। चलिए स्टार्ट करें। तो लास्ट टाइम की जो भी चीजें थी reflexive, symmetric, transitive, I hope सभी को याद होगा, ठीक है, सभी को याद होगा रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव का। क्लियर है सबको? ओके। तो अब जरा मैं एक मिनट इसकी सेटिंग थोड़ी सी सही कर देता हूं, एक मिनट। चलिए sir, extra questions except NCERT, okay वो तो करेंगे, पहले एक चीज पे टारगेट कर लें, एक चीज हमारी कंप्लीट अच्छे से हो जाए, फिर हम लोग बाकी चीजें भी करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमने लास्ट क्लास में क्वेश्चन नंबर टेन तक कर लिया था, टेन तक मैंने करवा दिया था। जरा नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लीजिए जरा सब लोग, क्या दे रखा है इस क्वेश्चन में। So that the relation R in the set of set A of points in a plane given by PQ मतलब पी क्यू एक ऑर्डर पेयर है जिसका मीनिंग क्या है, distance of the point, uh, P from the origin is the is same as the distance of the point Q from the origin. मतलब अगर हमारा ये ओरिजिन है तो ये बोलने का मतलब है कि P पॉइंट की डिस्टेंस ओरिजिन से और Q पॉइंट की डिस्टेंस ओरिजिन से सेम है, यानी ये दे रखा है इसका मतलब, इस चीज का मतलब क्या दे रखा है, और प्रूफ करना है कि ये एक इक्विवेलेंस रिलेशन है। कैसा है, इक्विवेलेंस रिलेशन आपको प्रूफ करना है इस क्वेश्चन में। तो आप लोग कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, जैसे हमने लास्ट टाइम इसको किया था, कैसे कि अगर, अगर हमारा P कॉमा Q एक ऑर्डर पेयर है, रिलेशन में बिलोंग करता है, तो उसका मीनिंग हमें क्या दे रखा है। सबसे पहले आप लोग क्या किया करो, उसकी मीनिंग लिखने की कोशिश किया करो। क्या लिखने की कोशिश करोगे, सबसे पहले आपको मीनिंग लिखनी है। तो मीनिंग क्या है यहाँ पे, तो P कॉमा Q अगर रिलेशन में बिलोंग कर रहा है तो यहाँ पे OP is equal to OQ आपको गिवन है, ये चीज आपको गिवन है, इसके थ्रू आपको सारी चीजें प्रूफ करनी है, इसके थ्रू आपको सारी चीजें प्रूफ करना है, ठीक है, क्लियर हो गया। अच्छा जी, अब क्या करेंगे इसके बाद, अगर मुझे इसको रिफ्लेक्सिव प्रूफ करना है, क्या प्रूफ करना है कि भाई ये रिफ्लेक्सिव है या नहीं है। अगर मुझे ये चेक करना है कि ये रिफ्लेक्सिव है या नहीं है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए आपको क्या करना होगा, अब रिफ्लेक्सिव तब होता है जब हम चेक करते हैं P कॉमा P को, मतलब सेम चीज करनी होगी, मतलब हमें चेक किसको करना होगा, चेक करना होगा P कॉमा P को, इसको हमें चेक करना होगा। तो अगर हम Q को P से रिप्लेस करेंगे तो क्या OP बराबर OP आएगा, क्या ये ट्रू कंडीशन है? अगर ये ट्रू है तो मैं कह सकता हूं कि P कॉमा P हमारा रिलेशन में बिलोंग करता है, P कॉमा की P हमारा रिलेशन में बिलोंग करता है, ठीक है, इतनी सी चीज क्लियर हो गई। अच्छा, तो ये रिफ्लेक्सिव हो गया। अब आ जाते हैं सिमेट्रिक पे, अब आ जाते हैं सिमेट्रिक पे। देखो याद रखना है, रिफ्लेक्सिव में हमारा ये वाला ऑर्डर पेयर होना चाहिए, सिमेट्रिक में उल्टा होना चाहिए, और ट्रांजिटिव में, ट्रांजिटिव में हम कोई दूसरा ऑर्डर पेयर एक लेते हैं, जैसे ए बी हो गया, फिर हम बी सी लेते हैं। तो जैसे यहाँ पे पी क्यू है तो हम कुछ क्यू आर लेंगे इस तरीके से, ठीक है। तो पहले तो सिमेट्रिक कर लेते हैं, सिमेट्रिक, सिमेट्रिक देख लेते हैं कैसे होगा। तो इस सिमेट्रिक में पहले वो कंडीशन लेते हैं, अगर आपने फर्स्ट लेक्चर बहुत अच्छे से किया है तो आपको कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, ढंग से अगर आप समझोगे तो चीजें बहुत प्यार से आपकी हो जाएँगी, ठीक है, बहुत प्यार से हो जाएँगी, ठीक है। अब यहाँ पे जरा पढ़ाई करो सारे बच्चे, ठीक है। तो सिमेट्रिक में क्या है कि अगर मैं इफ की कंडीशन लगाऊँ कि P comma Q belongs to R का मीनिंग क्या है, तो इसका मीनिंग है ओपी बराबर ओ क्यू, ओपी बराबर ओ क्यू। अब तुम क्या करते हो, सिमेट्रिक में उल्टा लाना होता है, यानी कि क्यू कॉमा पी हमारा रिलेशन में बिलोंग करना चाहिए। तो ये तब आएगा ना जब ओ क्यू जो है वो ओपी के बराबर हो, और तुम्हें पता है अगर ओपी ओ क्यू के बराबर है तो ओ क्यू बराबर तो ओपी हो गई, तो ये हो जाएगा, तो इसकी वजह से ये सिमेट्रिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सिमेट्रिक। तो ये सिमेट्रिक हो गया, ठीक है। अब आ जाते हैं जरा ट्रांजिटिव पे, किस पे? अब आ जाते हैं ट्रांजिटिव पे। तो भाई अगर मैं अब ट्रांजिटिव करूं, क्या करूं, अगर मैं यहाँ पे अब ट्रांजिटिव के लिए सॉल्व करूं इसको, ठीक है, किसके लिए? ट्रांजिटिव के लिए। तो आपको पता है यहाँ पे हमें दो ऑर्डर पेयर लेने होते हैं, जैसे एक ए बी और एक बी सी। तो वैसे ही यहाँ पे एक कंडीशन जो गिवन होती है वही लिखनी है कि if P Q belongs to R, और एक हमें खुद से लेनी पड़ेगी। तो अगर मैं क्यू कॉमा आर लिखूंगा तो इधर भी आर है और इधर भी आर है, कंफ्यूजन हो जाएगी। तो हम इस ऑर्डर पेयर को एस लिख लेते हैं। क्या ले लेते हैं? क्यू कॉमा एस लिख लेंगे। क्या लिख लेंगे? क्यू कॉमा एस लिख लेंगे, ठीक है। इतनी सी बात समझ में आ गई। अच्छा, P comma Q belongs to R का मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग है ओपी बराबर O Q. Q comma S belongs to R का मतलब क्या है? O Q equal to O S. क्या है? O Q equal to O S. अब ध्यान से देखो, अगर ये इसके बराबर है और ये इसके बराबर है, तो क्या मैं कह सकता हूं कि जो ओपी है वो ओ एस के बराबर होगा? क्या मैं कह सकता हूं कि ओपी जो है वो ओ एस के बराबर होगा? होगा ना? ओपी किसके बराबर हो गया? ओ एस के इक्वल हो गया। तो अगर OP is equal to O S हो गया तो मैं क्या कह सकता हूं कि P comma S belongs to R, तो इसका मतलब ये ट्रांजिटिव भी हो गया। और अगर ये ट्रांजिटिव हो गया तो ये रिलेशन जो है क्या वो इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाएगा? क्या ये इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाएगा? समझ में आ गया? क्लियर हो गया? एक बार सारे बच्चे लिख दो, बोर्ड एग्जाम में फोड़ देंगे। टेंथ जैसे एक बार सारे बच्चे लिख दो, एक बार एनर्जी आ जाए, सारे बच्चे लिख दो, बोर्ड एग्जाम में फोड़ देंगे। एक बार हो जाए, बोर्ड एग्जाम में फोड़ देंगे, फिर आगे बढ़ते हैं। एक बार एनर्जी आ जाए, एक बार सेशन में एनर्जी आ जाए, फोड़ देंगे एनर्जी, ठीक है, एनर्जी के साथ। सारे बच्चे लिख दो कि भाई बोर्ड एग्जाम में फोड़ देंगे, ठीक है, फोड़ देंगे पक्का? तो हाँ बस बस फोड़ देना है, ठीक है, ठीक है, चलिए फोड़ देंगे। ओके <clears throat> वेरी गुड। तो ये चीज हो गई, एक चीज समझ में आ गई, वेरी गुड। तो यहां तक आ गया। तो हमने अगर तीनों चीजें कर ली हैं तो यानी ये इक्विवेलेंस रिलेशन तो हो गया। अब क्या लिखा है, ध्यान से समझना, हमें PQ belongs to R का मीनिंग दे रखा था क्या, OP बराबर OQ, यानी कि अगर एक पॉइंट O है तो अगर ये P point है तो OP और ये OQ बराबर है। तो अब ये लिखा है further so that the set of all points related to P, ठीक है, और P zero नहीं हो सकता, मतलब ओरिजिन कभी नहीं होगा, ठीक है, ये पहले बता दिया। Circle passing through P with origin as the centre, मतलब जो सीधी सी बात है, ये जो P point की बात कर रहा है, जो वेरिएबल पॉइंट है, ठीक है, तो आप बताओ अगर OP बराबर OQ है, अगर मैं एक पॉइंट S ले लूं तो OQ बराबर OS हो जाएगा। अगर मैं एक और पॉइंट P से रिलेट कर लूं, मान लो T, तो OP बराबर OT हो जाएगा। तो ये क्या होता है, अगर फिक्स पॉइंट से अगर हमारी डिस्टेंस सेम आ रही है तो ये जो पॉइंट सर क्या बनेगा, क्या ये एक सर्कल बनेगा और क्या इसका सेंटर ओरिजिन होगा? और यही तो प्रूव करना है कि so that all points related to P। तो हम क्या लिखेंगे, if, if we consider some points, if we consider some points, हमने कुछ पॉइंट्स कंसीडर कर लिए, if we consider some points P, Q, S and T by the condition, then by given condition, then by given condition, then by given condition, क्या हमारा ये सब बराबर होगा? OP बराबर OQ बराबर OS बराबर OT, ये होगा। ऐसी तुम जितने भी पॉइंट्स लोगे सबके लिए ये सारी चीज बराबर आएगी। तो यहाँ पे जो फिक्स पॉइंट है, फिक्स पॉइंट क्या है वो, क्या वो O है क्या फिक्स पॉइंट? भाई सब जगह देखो तो फिक्स पॉइंट O है और ये डिस्टेंस बराबर आ रही है। तो क्या ये चीज आप ध्यान से देखो तो ये किसकी डेफिनेशन है, क्या ये सर्किल की डेफिनेशन है? यस और नो, क्या ये सर्किल की डेफिनेशन है? This is the definition of circle, this is the definition of circle, क्योंकि सर्किल में ही ऐसा होता है कि एक फिक्स पॉइंट होता है और जितने भी पॉइंट्स होते हैं, ठीक है, उन सबसे डिस्टेंस इक्वल होती है। ऐसे ही कुछ यहाँ पे दिख रहा है, तो इसका मतलब ये डेफिनेशन है सर्किल की, ये सारी चीजें। तो इसका मतलब ओ हमारा जो होगा वो सेंटर होगा। क्या होगा? ओ हमारा क्या होगा? सेंटर। इसमें यही प्रूफ करना था कि set of all points related to point P other than origin, circle passing through the P and with origin as the centre. तो हमारा ओ क्या बन गया? सेंटर बन गया। कितने बच्चों को समझ में आ गया? किस किस को ये क्वेश्चन समझ में आ गया?
क्या किस किस को समझ में आ गया कि हाँ यार सारी डिस्टेंस बराबर है अगर हम कुछ पॉइंट लेते हैं अकॉर्डिंग टू दिस कंडीशन, और जिसकी वजह से हमारा ओ जो बन जाएगा वो सेंटर बन जाएगा, यानी वो सर्किल बन जाएगा जिसका सेंटर ओ है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सबको क्लियर हो रहा है। अब आगे।